नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel HP job alert में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे हिमाचल जूनियर ऑफिस असिस्टेंट परीक्षा 2021 के बारे में। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपसे 10 क्वेश्चन जो है आपसे पूछेंगे, आप उसमें से देखते हैं कितने क्वेश्चन के सही आंसर दे पाते हो। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पहला क्वेश्चन रहेगा आपका, निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक शक्तिशाली जो कंप्यूटर है? आपके ऑप्शन रहेंगे micro computer, super computer, super conductor और इनमें से कोई नहीं। दोस्तों, आपको इनके आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखने हैं, देखते हैं कितने क्वेश्चन के आप सही आंसर दे पाते हो। तो इसका सही आंसर होगा सुपर कंप्यूटर। अगला क्वेश्चन है, फेसबुक के संस्थापक का क्या नाम है? इसके ऑप्शन रहेंगे Thomas Watson, Larry Page, Steve Jobs, Mark Zuckerberg. दोस्तों, कमेंट करके हमें बताएँ कि आपके कितने क्वेश्चन जो सही रहे। दोस्तों, इसका सही जो जवाब होगा वो होगा मार्क जुकेरबर्ग। दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, आईबीएम के संस्थापक का क्या नाम है? इसके ऑप्शन रहेंगे Thomas Watson, Larry Page, Steve Jobs, Bill Gates. दोस्तों, इसका सही जवाब होगा थॉमसन वाटसन, थॉमस वाटसन। अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर के जनक एवं पिता किसे कहा जाता है? तो दोस्तों, इसका सही जवाब होगा चार्ल्स बाबेज। दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, एक के बी किस, एक के बी बराबर क्या है? किसके बराबर होता है एक के बी? तो एक हज़ार चौबीस बाइट्स, एक हज़ार बाइट्स या एक हज़ार चौबीस बिट्स या एक हज़ार बिट्स के बराबर। तो दोस्तों, इसका सही जवाब होगा एक हज़ार चौबीस बाइट्स। अगला क्वेश्चन है, डी बेस में आंकड़े हो सकते हैं। इसके ऑप्शन है छः प्रकार के, पाँच प्रकार के, तीन प्रकार के, चार प्रकार के। दोस्तों, इसका सही जवाब होगा छः प्रकार के। अगला क्वेश्चन है, टेलीविज़न स्क्रीन क्या है? Output device, input output device, input device, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब होगा आउटपुट डिवाइस। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से क्या दृश्य प्रदर्शक और निर्गम युक्ति है? कुंजी पटल, माउस, मॉनिटर या कोई नहीं। दोस्तों, इसका सही जवाब होगा मॉनिटर।
अगला क्वेश्चन है, चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है? दोस्तों इसके ऑप्शंस हैं sodium peroxide, magnesium oxide, iron oxide, phosphorus pentoxide. तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा आयरन ऑक्साइड। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, कंप्यूटर में किसी शब्द की लंबाई किसमें मापी जाती है? दोस्तों इसके ऑप्शन है मिलीमीटर, मीटर, बिट या बाइट। दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। देखते हैं किसका आंसर सही होता है। धन्यवाद। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।